नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से शिक्षा प्रवाह में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि CBSE का एनुअल एग्ज़ाम का नाइन्थ और 11th क्लास के लिए जो रिज़ल्ट था वो CBSE अपलोड कर चुकी है, डिक्लेयर कर चुकी है और सभी स्टूडेंट्स ने लगभग अपना रिज़ल्ट देख लिया है। तो दोस्तों, वैसे तो ऑलमोस्ट सभी बच्चे हमारे नाइन्थ से टेंथ में और इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आ गए हैं, लेकिन अगर फिर भी कुछ बच्चे ऐसे हैं जो किसी कारण से उनका कंपार्टमेंट हुआ, चाहे वो बीमार थे या वो एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, तो उनके पास एक और मौका है कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम देने का और नाइन्थ से टेंथ और इलेवेंथ से ट्वेल्थ क्लास में आने के लिए। तो बेटा, आप लोगों का जो compartment exam है उसकी Date sheet क्या है, तो वो Date sheet यहाँ पर आ गई है और आप लोग Date sheet देख सकते हैं कि आप लोगों का कौन सा एग्ज़ाम कब है। लेकिन इससे पहले बेटा, अगर आप शिक्षा प्रवाह पर नए हैं और आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा सबसे पहले शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह से अपडेट रहने के लिए अपने practice paper, model test paper, marking scheme, answer keys देखने के लिए। तो बेटा सबसे पहले 17 मई 2022 को आपको, यानी कि मंगलवार, जल्दी ही में आपके पेपर हैं, तो नाइन्थ वाले बच्चों का मैथ्स का पेपर 17 मई को होगा और 11th क्लास का पॉलिटिकल साइंस और फिजिक्स का पेपर 17 मई को होगा। 18 मई को नाइन्थ का कोई भी पेपर नहीं है, 11th का इंग्लिश कोर सब्जेक्ट का पेपर है। 19 मई को बेटा टेंथ, 9th क्लास के बच्चों के लिए सोशल साइंस का एग्ज़ाम होगा और 11th क्लास के बच्चों का होम साइंस का एग्ज़ाम होगा। 20 मई को 9th क्लास का कोई एग्ज़ाम नहीं है और 11th में बिजनेस स्टडी एंड ज्योग्राफी का एग्ज़ाम रखा गया है। 21 मई को बेटा 9th क्लास के बच्चों का साइंस का एग्ज़ाम है और इकोनॉमिक्स का एग्ज़ाम होगा 11th क्लास के बच्चों का। 23 मई को फिर बेटा आपका 9th क्लास में इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का एग्ज़ाम है और मैथ्स का एग्ज़ाम है आपका 11th क्लास में। 24 मई को बेटा ट्यूसडे को 9th क्लास का कोई एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन 11th क्लास का है इंजीनियरिंग, ग्राफिक और सोशोलॉजी का। 25 मई वेडनेसडे 9th क्लास का हिंदी का एग्ज़ाम होगा और 11th क्लास का हिस्ट्री का एग्ज़ाम होगा। 26 मई 9th क्लास का कोई एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन 11th क्लास का फिजिकल एजुकेशन 26 मई को होगा। 27 मई को बेटा आ, संस्कृत, पंजाबी और उर्दू ए और बी एग्ज़ाम होगा 9th क्लास के बच्चों का और 11th क्लास के बच्चों का होगा संस्कृत कोर और बायोलॉजी का। 28 मई को बेटा 9th क्लास का कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन 11th क्लास का हिंदी इलेक्टिव का एग्ज़ाम होगा। 30 मई को कोई एग्ज़ाम नहीं होगा 9th क्लास का, यानी 9th का जो लास्ट पेपर है वो 27 मई को हो जाएगा और 30 मई को लास्ट पेपर रहेगा केमिस्ट्री और अकाउंटेंसी का 11th क्लास के बच्चों के लिए। इसके अलावा कुछ यहाँ पर आपको दिया गया है कि ये जो Date sheet Date sheet है, ये आपकी जो भी सब्जेक्ट इस Date sheet में कवर नहीं हुए हैं, जैसे कि 11th क्लास में पेंटिंग सब्जेक्ट है या फिजिकल तो चलो दे रखा है, या कुछ और भी सब्जेक्ट हो सकते हैं जो कवर नहीं है, वो स्कूल अपने लेवल पे कंडक्ट कराएगा। और question paper will be distribute 15 minutes before the time given, जो टाइम आपको दिया गया है। मैं अभी आपको बता देती हूँ क्या टाइम है आपके compartment exam का। तो the student would read the question paper and plan proper write the answers, the student will start writing the answers at the specific time. यानी कि पेपर शुरू होने से 15 मिनट पहले आपको क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा, लेकिन पेपर आपको लिखना टाइम से स्टार्ट करना है। अब देख लेते हैं कि आपका टाइम क्या होगा। तो डेढ़ बजे से साढ़े तीन बजे तक दो घंटे का एग्ज़ाम आपको देना होगा compartment exam का। तो ये आपका टाइम होने वाला है। मैं एक बार स्क्रीन को थोड़ा छोटा कर देती हूँ जिससे कि आप इस Date sheet का ऐसे स्क्रीनशॉट ले सकें। चाहे तो आप पॉज करके वीडियो को कहीं पे इसे नोट कर लें या फिर आप इसका ऐसे स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है बेटा, तो ये थी आप लोगों की Date sheet compartment exam की। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। और आप अगर किसी भी कारण से आपका एक कंपार्टमेंट आया है तो इस बार आपका कंपार्टमेंट निकल जाएगा और आप टेंथ और ट्वेल्थ क्लास में आ जाएंगे। इसी के साथ बेटा वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।